नमस्कार, INQUILAB TV प्राइम टाइम समाचार में आपका स्वागत है। भागलपुर रेलवे स्टेशन में कोरोना जांच कैंप का डीएम ने किया उद्घाटन। ट्रायल में पहले ही दिन एक यात्री मिला संक्रमित। भागलपुर रेलवे जंक्शन में कोविड-19 के स्थायी जांच कैंप की शुरुआत हो चुकी है। इसी कड़ी में बकायदा जांच कैंप का विधिवत उद्घाटन जिलाधिकारी प्रणव कुमार, स्टेशन अधीक्षक समर कुमार, सिविल सर्जन डॉक्टर विजय कुमार सिंह ने संयुक्त रूप से किया है। वहीं कैंप में जांच के पहले ही दिन एक यात्री कोरोना संक्रमित मिला है। इस संबंध में जिलाधिकारी प्रणव कुमार ने बताया कि संक्रमित यात्री ने खुद ही कुछ सिम्टम्स होने की बात कही है, जिसके पश्चात उसकी जांच करवाई गई, जिसमें उनका कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आया है। डीएम ने कहा कि कोरोना जांच कैंप की शुरुआत होने से यात्रियों को काफी सुविधा होगी। इसके साथ ही यात्री संक्रमण को लेकर बिना किसी भय के यात्रा कर पाएंगे।
नाम वगैरह पूछ के दीजिए, डायरेक्ट एंट्री हो जाएगा। वहाँ पे वो जो है
जिसका जांच किए वो पॉजिटिव निकल गया, क्या लग रहा है?
अब बिल्कुल सिम्टोमेटिक केस की पहचान की गई थी, जो उन्होंने ऑलरेडी सर्दी और थोड़ा बुखार बताया था। इसके आधार पर जांच कराई गई और जांच करने में पॉजिटिव पाया गया। तो ये व्यवस्था की शुरुआत एकदम बेहतर तरीके से हम लोग मानेंगे कि यहाँ हम लोग सिम्टोमेटिक केसेस की पहचान करने में सफल रहे हैं और जितना हम सिम्टोमेटिक केस की पहचान करके उनको आइसोलेट करेंगे, इस कोरोना को रोकने में उतनी ही मदद मिलेगी।
ये पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ पॉजिटिव केसेस सामने आने लगे।
पॉजिटिव और जांच का उद्देश्य ही यह है कि मैक्सिमम जो हमारे सिम्टोमेटिक लोग हैं उनकी जांच की जाए और उनको यदि पॉजिटिव आता है तो उनको आइसोलेट किया जाए। तो यह वो वैसे ही एरिया में कराते हैं जहां कोरोना पॉजिटिव होने की संभावना ज़्यादा है। जैसे कोई भी कंटेनमेंट जोन हो तो वहाँ हम लोग जांच कराने का प्रयास करते हैं। यदि कोई व्यक्ति कोरोना से इन्फेक्टेड है तो उनके फैमिली मेम्बर्स की जांच करने की कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हम पॉजिटिव लोगों को छांट सकें, ताकि उनकी त्वरित चिकित्सा हो और वो आइसोलेट हो, ताकि दूसरे लोगों तक ना फैले। इसलिए ये व्यवस्था की जा रही है।